दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स, हेल्थ के जानकार, लोगडाउन और भारत के लोगों द्वारा दिखाये गए अनुसाचन की, आज भारी चर्चा हो रही है। आज भारत में रिकवरी रेट पचांस पतितत से उपर चला गया है। आज भारत दुनिया के उन देशों में अग्रणी है जहां कोरोना संक्रमीत मरीजों का जीवन बच रहा है। कोरोना से किसी की भी मृत्यू दुखद है। हमारे लिए किसी एक भारतिय की भी मृत्यू असहज करने देने वाली है। लेकिन ये भी सच है कि आज भारत दुनिया के उन देशों में हैं जहां कोरोना की वज़े से सबसे कम रुत्यू हो रही है। अब अनेक राज्यों के अनुभव आज आत्मविश्वास जगाते हैं कि भारत कोरोना के इस सग्गट में अपने नुक्सान को सिमित करते हुए आगे बढ़ सकता है। अपनी अर्थववस्ता को तेजी से समाल सकता है। साथियों बीत्वे दो हपते के अनलॉक वन ने हमें एक बड़ा सबक ये भी दिया है कि अगर हम नियमों का पारण करते रहें, सारे दिशान निर्दोशों को मानते रहें तो कोरोना संकट से भारत को कम से कम नुक्षान होगा। इसलिए मास्क या फेस कवर उस पर बहुत जादा जोड़ देना अनिवारिया है, आवशक है। बीना मास्क या फेस कवर के गर से बाहार निकलने की अभी कलपना करना भी सही नहीं है। ये जितना खुद उस व्यक्ति के लिए खतरनाक है, उतना ही उसके आसपास के लोगों के लिए भी। इसलिए दोगज की दुरी का हमारा मंत्र हो, दिन में कई बार 20-20 सेकंड के लिए साबुन से हाथ दोनी की बात हो, सेनिटाइजर का इस्तिमाल हो, ये सभी बहुत गंबीरता से किये जाने चाहिए। खुद की सुरक्षा के लिए, परिवार की सुरक्षा के लिए, विशेशकर, गर के बच्चों और बुजर्गों की सुरक्षा के लिए ये बहुत जरूरी है। अब तक लगभग सारे ओफिसिस खुल चुके हैं। प्राइवेट सेक्टर में भी लोग ओफिस जाने लगे हैं। बाजारों में सडकों पर बीड बढ़ने लगी है। तो इस सारे उपाए ही कोरोना को तेजी से फैलने से रोकने में मददगार होंगे। थोड़ी सी भी लापरवाई, थोड़ी सी भी डिलाई, अनुशासन में कमी कोरोना के खिलाप हम सभी की लड़ाई को कमजोर करेगा। और इतने दिनों की जो तफस्या है उस पर पानी फिर जाएगा। हमें इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि हम कोरोना को जितना रोक पाएंगे, उसका बढ़ना जितना रोक पाएंगे, उतना ही हमारी अर्थेववस्ता खुलेगी। हमारे दप्तर खुलेंगे, मार्केट खुलेंगे, ट्रांस्पोर्ट के साधन खुलेंगे और उतने ही रोजगार के नए अवसर भी बनेंगे। साथियों, आने वाले दिनों में, अलग अलग राज्यों में, एकनोमिक एक्टिविटी का जिस तरफ विस्तार होगा, उससे मिले अनुभव, दूसरे राज्यों को भी बहुत लाब पहुँचाएंगे। बीते कुछ हफ्तों के प्रयासों से, हमारी अर्थेववस्ता में, ग्रीन सूट्स दिखने लगे हैं, पावर कंजम्शन जो पहले गड़ता जा रहा था, वो अब बढ़ना शुरू हुआ है। इस साल मई में, फर्टिलाइजर की सेल, बीते साल मई की अपेक्षा दो गुनी हुई है। इस बार, खरीब की बुगाई, बीते साल की अपेक्षा करीब, बारा, तेरा परसेंट जादा हुई है। टू विलर्स का प्रोडक्षन, लॉकडाउन से पहले के स्तर का करीब-करीब, 70% तक पहुच चुका है। रिटेल में, डिजिटल पेमेंट भी, लॉकडाउन से पहले के स्तिती में पहुच चुका है। इतना ही नहीं, मई में टॉल करेक्षन, टॉल करेक्षन में बढ़ोत्री होना, एकोनोमिक एक्टिविटी में बृद्धी को दिखाता है। लगातार तीन महिने तक, एक्षपोर्ट में कमी के बात, जूर में एक्षपोर्ट फिर से बाउंस बैक करके, पिछले साल के प्री कोविर पिरिड में पहुच गया है। यह तमाम संकेत हैं, जो हमें प्रोचाहित कर रहे हैं, आगे बढ़ने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। साथियों, आप मैंसे अधिकतर राज्यों में, एग्रिकल्चर, होटिकल्चर, फिशरीज और MSME का हिस्सा बहुत बड़ा है। आत्मन निर्भर भारत अभ्यान के तहट, बीते कुछ दिनों से इन तमाम सेक्टरस के लिए अनेक प्रावधान किये गए हैं। MSME को सपोर्ड करने के लिए अनेक फैसले हाल में लिये गए हैं। समय बद्ध तरीके से MSME को बैंक से क्रेडित दिलाने का प्रयास हो रहा है। 100 करोड रुपिये तक के टर्न ओवर वाले उद्ध योगों को 20% अतिरिक क्रेडित के आटोमेटिक इंक्रीज का लाब दिया गया है। अगर हम बैंकर्स कमिटीज के माध्यम से ये सुनिश्चित करेंगे कि उद्ध योगों को तेजी से क्रेडित मिले तो वो जल्द से जल काम शुरू कर पाएंगे। लोगों को रोजगार दे पाएंगे। सात्यों हमारे यहां जो स्मॉलर फक्टरिज हैं। उन्हें गाइडन्स की हैंडोल्डिंग की बड़ी ज़रूरत है। मुझे पता है आपके नेत्रूतों में इस दिशा में काफी काम हो रहा है। ट्रेड और इंडस्री अपनी पुरानी रप्तार पकड़ सकें। इसके लिए बैल्यू चेंज पर भी हमें मिलकर काम करना होगा। राज्यों में जहां कहीं पी स्पेसिफिक एकनोमिक एक्टिविटी पॉइंट्स हैं। वहाँ 2400 घंटे काम हो, सामानों की लोडिंग अलोडिंग तेजी से हो, एक सहर से दूसरे सहर तक सामान जाने में स्थानी स्तर पर किसी तरह की दिक्कत ना हो, तो एकनोमिक और तेजी से बढ़ेगी। साध्यों किसान के उत्पात की मार्केटिंग के खेतर में हाल में जो रिफॉर्म्स किये गए हैं, उससे भी किसानों को बहुत लाब होगा। इससे किसानों को अपने उपज बेचने के लिए नए विकल्प उपलब्द होंगे। कर पाएंगे। जब किसान की आय बढ़ेगी तो निश्चित रुप से दिमान भी बढ़ेगी और राज की अर्थिवस्ता की गती भी बढ़ेगी। विशेश तोर पर नौर्थी शोर हमारे आदिवासी इलाकों में फार्मिंग और होटी कल्चर इसके लिए अनेक अउसर ब बांबू प्रोडक्स हो, दूसरे ट्राइबल प्रोडक्स हो, उनके लिए नए मार्केट का अद्वार खुलने वारा है। लोकल प्रोडक्स के लिए जिस क्लस्टर बेज रनदीती की गोशना की गई है, उसका भी लाप हर राज्य को होगा। साथ्यों बीते दिनों आत्म निर्भर्द भारत अभियान के तहट जितनी भी गोशनाय की गई हैं, वो एक निश्चित समय सिमा के भीतर जमीन पर उत्रे, इसके लिए हमें एक जूट होकर काम करना है। इस प्रिष्ट भूमी में करोना से लड़ाई और एकनोमिक एक्टिविटी से जुड़े आपके जो सुजाव हैं, जो तयारिया हैं, वो जानने के लिए मैं बहुत उत्सुख हूँ। और मुझे पक्का विश्वास हैं, कि अनुभव के अधार पर आपकी जो बाते आएगी, वो आने वाले रणदिती बनाने में बहुत काम आएगी। मैं ग्रमंत्री जी से आगर करता हूँ, कि वे आगे की चर्चा का संचालन करे। झालन करता हूँ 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 झाल झाल